मंत्रिमंडल में मेरे साथी आपके ही सुरेंद्र सिंह बघेल जी, हनी बघेल, मंत्रिमंडल में मेरे साथी vijaylakshmi sadhoo, हमारे अध्यक्ष Balmukund Gautam जी, हमारे सभी विधायक हीरा अलावा, प्रताप ग्रेवाल, पाचीलाल मेड़ा, कलावती भूरिया, मुकेश पटेल, सभी यहां उपस्थित congress के नेतागण, मेरे साथीगण, कईयों से तो बहुत पुराना संबंध है मेरा, बहुत बहुत खुशी हुई हमारे आदरणीय बुजुर्गों से के साथ के बीच में आकर, हमारी माताएं और बहनें और खास करके नौजवानों के बीच में आकर मुझे बहुत खुशी हुई। सबसे पहले मैं धन्यवाद करना चाहता हूं, आपको धन्यवाद करना चाहता हूं कि आप इतनी बड़ी संख्या में उपस्थित हुए। आप सबने जो बल और शक्ति दी, ये बल और शक्ति दी कि हमें मौका मिले, हम madhya pradesh का, धार का, कुक्षी का एक नया इतिहास बनाएं। आपने ये बल और शक्ति दी है, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। आदिवासी समाज हमारे मानवता, सरलता और श्रद्धा का प्रतीक है। आपकी संस्कृति है, आपकी सभ्यता है। और मैं तो बुजुर्गों से इतना ही कहना चाहूंगा कि ये जो आपकी संस्कृति है, ये संस्कृति जिस पर सबको गर्व है, ये संस्कृति हमारे नई पीढ़ी भी इसे अपनाए। आज नई पीढ़ी को अपनाने की बड़ी जरूरत है। चौदह महीने पहले, पंद्रह साल बाद congress की सरकार बनी। पंद्रह साल भारतीय जनता पार्टी की सरकार रही और पंद्रह साल बाद congress की सरकार बनी। कैसा प्रदेश भारतीय जनता पार्टी ने हमें पंद्रह साल बाद सौंपा। एक ऐसा प्रदेश हमें सौंपा जहां madhya pradesh में किसानों की आत्महत्या में madhya pradesh नंबर वन, बेरोजगारी में नंबर वन, हमारी माताओं और बहनों पर अत्याचार पर नंबर वन। ऐसा प्रदेश हमारी congress की सरकार को उन्होंने सौंपा। कौन सी चुनौती हमारे सामने नहीं थी? तिजोरी खाली, तिजोरी खाली, खुद कहते थे कि तिजोरी खाली है।
खाली तिजोरी सौंपी। कौन सी चुनौती हमारे सामने नहीं थी? सत्तर प्रतिशत मध्य प्रदेश के लोग उनका जीवन आधारित है कृषि क्षेत्र पर। जिसकी किराने की दुकान गाँव में है, उसकी किराने की दुकान चलती है जब किसानों को खरीदने की ताकत होए, उनका व्यापार चलता है। पर किसान के पास वो क्रय शक्ति ना होए, खरीदने की ताकत ना होए, तो वो व्यापार हमारे किराने की दुकान भी नहीं चल पाएगी। हमारा किसान अपने बच्चों को अच्छे कपड़े नहीं पचा पहना पाएगा, अच्छी पढ़ाई नहीं करा पाएगा। तो कृषि क्षेत्र सत्तर प्रतिशत सत्तर प्रतिशत मध्य प्रदेश कृषि क्षेत्र से जुड़ा है। और कृषि क्षेत्र में कौन सी समस्या नहीं? हमारे किसान का जन्म होता है कर्जे में, उसकी मृत्यु होती है कर्जे में। किसानों को सही मूल्य नहीं मिलता, किसानों को न्याय नहीं मिलता। आपका उत्पादन तो बढ़ जाएगा, किसानों का बढ़ता हुआ उत्पादन तो हो जाएगा, पर अगर सही मूल्य ना मिले, किसान उस बढ़ते हुए उत्पादन का करे क्या? तो आज ये सबसे बड़ी चुनौती हमारे सामने है कि हम कृषि क्षेत्र में एक नई क्रांति लाएँ, एक नए नजरिए से हम अपने कृषि क्षेत्र को देखें। हम अपने कृषि क्षेत्र में ऐसी नीतियाँ बनाएँ कि किसानों की आर्थिक मजबूती बने। हम वचनबद्ध हैं कि हम किसानों के लिए एक नई नीति बनाएँगे। हमने शुरुआत करी है, शुरुआत करी है कर्जा माफ करके, और पूरे मध्य प्रदेश में आज तक 22 लाख किसानों का कर्जा माफ हुआ है। ये तो हो जाएगा, पर सबसे बड़ी चुनौती हमारे नई पीढ़ी की है, हमारे नौजवानों की है। आज का नौजवान में अपनी सोच है। हमारे बुजुर्गों की दुनिया कुछ और थी, आज के नौजवान की दुनिया कुछ और है। आज का नौजवान तो जुड़ा हुआ है इंटरनेट से, उसे जो ज्ञान है हमारे बुजुर्गों के पास ये ज्ञान नहीं था। आज के नौजवान का अपना नजरिया है, और आज का नौजवान, यही नौजवान जो हमारे मध्य प्रदेश का, हमारे धार का निर्माण करेगा भविष्य में। अगर इसका भविष्य अंधेरे में रहा तो कैसा निर्माण होगा मध्य प्रदेश का? आज का नौजवान में अपनी सोच है, उसकी तड़फ कोई कमीशन या ठेके की नहीं है। आज का नौजवान तो व्यवसाय का मौका चाहता, आज का नौजवान अपने हाथों को काम चाहता है, और जब तक इसे ये काम और व्यवसाय का मौका नहीं मिलेगा, हमारे नौजवान की पीड़ा को पहचानने की आवश्यकता है। यह सबसे बड़ी चुनौती है हमारे सामने। हमारे मध्य प्रदेश में औद्योगिकरण चौपट, औद्योगिकरण चौपट, जितने उद्योग मध्य प्रदेश में पंद्रह साल में नहीं लगे, उससे ज्यादा उद्योग तो बंद हो गए। आज का नौजवान चाहता है पढ़ लिख लिया, चला गया, इंजीनियरिंग कर ली, कॉलेज में चला गया, पोस्ट ग्रेजुएशन कर ली, सोचता है उसे रोजगार मिलेगा। बेचारा वो तो गांव के लायक नहीं रहा, शहर के लायक नहीं रहा, तो रहा कहां का? उसकी पीड़ा, उसका दुख पहचानने की आवश्यकता है। इसलिए मैं कहता हूं, सबसे बड़ी चुनौती हमारे नौजवानों की भविष्य की है। कैसे हमारे नौजवानों का भविष्य उज्जवल होए, यह चुनौती हमारे सामने है। और हमने तो शुरुआत करी है, हमने शुरुआत करी है कि लोगों को मध्य प्रदेश में एक विश्वास होए, मध्य प्रदेश की पहचान बदली जाए, तभी तो निवेश आएगा, तभी तो लोग आएंगे कि मध्य प्रदेश में उद्योग लगाएंगे, तभी यहां आर्थिक गतिविधि बनेगी। किसी की गाड़ी चल जाए, किसी की दुकान खुल जाए, किसी का व्यापार चल जाए, ये तो तभी संभव है जब आर्थिक गतिविधि आती है। मैं तो यहां खाली हाथ नहीं आना चाहता था, बहुत दिनों से अच्छा थी कि आपके बीच में आया जाए, खाली हाथ नहीं आना चाहता था। मैंने कहा मैं आपके बीच में आऊंगा, कुछ लेके आऊंगा। आज आज इस सिंचाई योजना का मायने क्या है आपको समझना है। केवल सिंचाई का नहीं है, केवल पेयजल का नहीं है। जो ये 1100 करोड़, 1100 ये ना, 1100 करोड़ रुपए का खर्चा होगा, ये तो निवेश है। ये निवेश हमारे धार जिले में आ रहा है, ये कुक्षी में आ रहा है, हमारे डही में आ रहा है। इस निवेश से आर्थिक गतिविधि बनेगी, काम शुरू होगा, पानी तो आएगा बाद में, सिंचाई तो होगी बाद में, पेयजल का की व्यवस्था होगी बाद में, पर कोई अपनी गाड़ी चला लेगा, कोई अपनी ट्रक लगा लेगा। सही बात है। ये निवेश आ रहा है, ये निवेश हम दे रहे हैं। सिंचाई होती रहेगी, पेयजल की समस्या हल होती रहेगी, पर कोई अपनी छोटी मोटी मरम्मत का काम शुरू कर लेगा, कोई अपनी दुकान लगा लेगा, कोई ना कोई काम शुरू कर लेगा। ये मायने समझने की आवश्यकता है। ये हमारे नौजवानों के भविष्य के लिए ये निवेश धार जिले में आ रहा है। माताओं और बहनों, आपको ये बात समझनी है। लोग सोचते हैं कि बड़ी योजना आ गई, पर बड़ी योजना का लाभ समझने की आवश्यकता है कि इस निवेश से कितना परिवर्तन होगा हमारे धार की पहचान में, हमारे धार के चेहरे में। आज जो बच्चे बेरोजगार घूम रहे हैं, मैं तो नौजवान आपको कहूंगा इसका पूरा फायदा उठाइए।
किसी की गाड़ी चलवाइए, काम करवाइए, विभिन्न काम करवाइए, किसी को मजदूरी मिल जाएगी, पलायन से बच जाएंगे। इसका ये अर्थ है। और ऐसी योजना, मैं केवल इसे डही सिंचाई योजना का नाम नहीं रखना चाहता। ये योजना हमारे स्वतंत्र संग्राम सेनानी तांतिया भील, हमारे स्वतंत्र संग्राम सेनानी थे, उन्होंने संघर्ष किया। वो तो हमारे आदिवासी समाज के केवल हीरो नहीं है, वो तो हमारे सब हीरो हैं। हम इस योजना का नाम तांतिया मामा सिंचाई योजना रखेंगे। ये हमारी, ये हमारा फैसला है। और साथ साथ में अभी तो शुरुआत है ना, अभी तो शुरुआत है। मैं घोषणा नहीं करता। मैंने कहा था जिस दिन मैं मुख्यमंत्री बना कि मैं घोषणाएं नहीं करूंगा, घोषणाएं नहीं करता, क्योंकि madhya pradesh में सबका पेट बढ़ गया था घोषणाओं से। पंद्रह साल शिवराज सिंह ने घोषणाओं करी थी, घोषणाओं से तो तालियां बज जाती हैं, सब भूल जाते हैं। शिवराज भी घर बैठ गए, क्योंकि इतनी बारह तेरह चौदह हजार घोषणाएं कर दी, हिसाब किताब नहीं देते, हिसाब किताब नहीं देते। तो मैं घोषणा नहीं करता, इतना ही कहना चाहता हूं, ये तो एक शुरुआत है, और भी योजनाएं हैं, और भी योजनाएं हैं। हमारी कुक्षी माइक्रो इरिगेशन योजना है, ये सब योजना है, ये शुरुआत है, ये तो ट्रेलर है, समझ गए ना, ट्रेलर है, ये ट्रेलर की शुरुआत। मैं घोषणा नहीं करता ना, मैं नहीं नहीं मैं कह रहा हूं, मैं घोषणा नहीं करता, ये मैं तो इतना ही कहता हूं कि मैं आपको निराश नहीं होने दूंगा। आपने मुझे, आपने मुझे बल और शक्ति दी है। हम ना तो गुमराह की बात करते हैं, और मैं तो धार के आदिवासियों को, आम जनता को बधाई देना चाहता हूं। गरीब हैं आप, भोले भाले हैं, पर सच्चाई समझते हैं। इन सबको आपने जब चुना, आपने इनका तो साथ दिया, पर उसके साथ सच्चाई का साथ दिया। आपने सच्चाई पहचानी, और यही मैं आपको बधाई देता हूं। नौजवानों याद रखिएगा, बोलने वाले, घोषणा करने वाले, भड़काने वाले, आलोचना करने वाले बहुत आएंगे, पहचान लीजिएगा उन्हें।
आपको तो सच्चाई का साथ देना है। आपने सच्चाई का साथ देने का उदाहरण बनाया है, इतिहास बनाया है। सच्चाई का साथ देते रहिए, यही सबसे बड़ी आपकी शक्ति है। लंबी चौड़ी बातें कर लेते हैं। कितनी बातें शिवराज सिंह कहते थे, याद है शिवराज सिंह जी की? और आप तो आप मोदी जी को सुनिए, मोदी जी को सुनिए। मोदी जी कितनी बड़ी बातें करते थे नौजवानों के प्रति, ये होगा, रोजगार होगा। ये तो पुरानी बात हो गई, दो करोड़ रोजगार आएंगे। दो करोड़ तो छोड़िए, दो लाख का नाम दीजिए मोदी जी। कहते थे किसानों, कृषि को मैं लाभ का धंधा बनाऊंगा। सबसे ज्यादा आत्महत्या तो पिछले पांच साल में हुई। और ये मोदी जी आज आप नौजवान की बात नहीं करते, करते आज नौजवान की बात नहीं सुनेंगे उनसे, आप किसानों की बात नहीं सुनते मोदी जी से। मोदी जी क्या करते हैं? पाकिस्तान की बात करेंगे, पाकिस्तान की बात करेंगे आपका ध्यान मोड़ने के लिए। ये कलाकारी की राजनीति, ये गुमराह की राजनीति, राष्ट्रवाद का, राष्ट्रवाद की बात करेंगे। और कौन सा पाठ पढ़ाएंगे ये राष्ट्रवाद का? मैं तो पूछता हूं शिवराज सिंह जी से, मोदी जी से, मुझे एक नाम बता दीजिए जो आपके पार्टी में स्वतंत्र संग्राम सेनानी रहा हुआ होए। एक स्वतंत्र संग्राम सेनानी नहीं रहा। और ये congress को पाठ पढ़ाने आए हैं। कलाकारी देखिए, वारे शिवराज, ये कलाकारी कैसे जनता का ध्यान मोड़ते हैं। नौजवानों, माताओं और बहनों, आपको इस कलाकारी से सावधान रहना है। ये आएंगे, आलोचना करते हैं, भाई मेरे तो चौदह महीने हुए। शिवराज जी आइए, कुक्षी आइए, धार आइए, आप हिसाब किताब दीजिए पहले। आलोचना तो चौदह महीनों की आप करते रहिएगा, पंद्रह साल का हिसाब किताब दीजिए जनता को। ये हिसाब किताब तो देंगे नहीं, पर आलोचना करेंगे। पहले तो घोषणा की आदत थी, अब आलोचना की आदत है। मुंह बहुत चलता है, मुंह बहुत चलता है, पर इन्हें दुख नहीं दिखता, इनको दुख नहीं दिखता, इनकी आंखें नहीं चलती, इनको हमारे नौजवान की आवाज नहीं सुनाई पड़ती, इनके कान नहीं चलते, कान नहीं चलते, आंख नहीं चलती, मुंह बहुत चलता है, बहुत मुंह चलता है इनका। तो मैं तो आपसे यही कहूंगा, हमारे और भारतीय जनता पार्टी के बीच में अंतर क्या है? ये अंतर भी आपको समझना है। ये अंतर सोच का है। जब हम सोचते हैं, हम आदिवासी समाज के बारे में सोचते हैं। भारतीय जनता पार्टी जब सोचती है, वो सोचती है कि हम आरक्षण को कैसे कम कर दें या आरक्षण को हम गायब कैसे कर दें। ये सोच का अंतर है।
हमेशा इनकी दिल की आवाज आपको पहचाननी है, इनके हृदय से क्या निकलता है, इनका हृदय से जो बात निकलती है। ये आदिवासियों के बारे में नहीं सोचते, ये सोचते हैं कि कैसे हम समाप्त करें जो आज आरक्षण है। कभी-कभी मुंह से बात निकल जाती है, फिसल जाती है। जो नीतियां बनाई हमारे आदिवासी समाज के लिए congress पार्टी ने बनाई, इंदिरा गांधी जी ने बनाई। इंदिरा गांधी जी ने ये नीतियां बनाई कि हमारा आदिवासी समाज सुरक्षित रहे। मैं तो पूछना चाहता हूं भारतीय जनता पार्टी से कि आपकी कौन सी नीति बनी? आप बताइए, पिछले साठ साल में आपने कौन सी नीतियां बनाई, आपने कौन सी नीतियां का समर्थन किया? ये सोच का अंतर है। जब हम सोचते हैं, हम नौजवानों के बारे में सोचते हैं, हम किसानों के बारे में सोचते हैं, ये सोच का अंतर है, ये हमारे नजरिए का अंतर है और यही आपको समझना है। हम हो सकता है कहीं हम असफल हुए, पर हमारे सोच में खोट नहीं है। आपको देखना है किसके सोच में ये खोट है। तो ज्यादा ना कहते हुए मैं तो आपसे इतना कहूंगा कि आपने यहां आकर, आपने यहां आकर मेरा खून तो ढाई सौ ग्राम बढ़ाया है और आपने, आपने ये बल और शक्ति दी, हमें मौका दीजिए। चौदह महीने हुए हैं, आप हमें बल और शक्ति दीजिए, हम अपने नौजवानों के भविष्य के लिए एक नया इतिहास बनाएंगे। हम कृषि क्षेत्र में नया इतिहास बनाएंगे। माताओं और बहनों को सक्षम बनाने में, माताओं और बहनों को मैं देख रहा हूं, बहुत सारी हमारी कार्यकर्ता, आशा, विभिन्न कार्यकर्ता बैठी हैं, आंगनबाड़ी से आई हैं, समूह से आई हैं। समूह को भी आप मजबूत करिएगा। ये समूह की योजना तो congress ने बनाई थी, भारतीय जनता पार्टी ने नहीं बनाई थी। तो हम एक नया इतिहास बनाएंगे, madhya pradesh का एक नया बता इतिहास बनाएंगे। आप तो केवल हमें बल और शक्ति और प्यार देते रहिए, ये मेरी आपसे प्रार्थना है। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद माननीय मुख्यमंत्री महोदय।